अब आप टोल पर 24 गंटे में वापसी करने पर कई लोगों को ये confusion चल रहा है कि पहले तो टोल ब्लाजा से रिटर्न काट टोल लेते हैं जिस पर उन्हें कुछ डिसकाउंट मिलता है लेकिन पास्टेग आने के बाद इस वज़स्ता का लाब हुने कैसे मिलेगा तो हम अपने दरशकों को बता दें कि ये लाब आपको पास्टेग लगाने के बाद भी मिलेगा दरशल यदि आप पास्टेग से 24 गंटे में उसी टोल से वापस आते हैं तो आपका आधा टोल काटा जाएगा जब की टोल से जाते समय एक तरफ की पूरी राशी काट लिजाएगी इस परकार टोल से 24 गंटे में लोटने पर वहां चालग को महज डेड़ भुना राशी ही देनी होगी तुईदा के बाद चालग को टोल पर ची संभाल कर रखने कि आप शक्ता से भी मुक्ती मिल जाएगी वहीं NHAI ने टोल से निकलने वाले वहानों की स्पीड को भी तै किया है आपको टोल से निकलते समय वहान की अधिक्तम सीमा 20 किलोमेटर पति घंटे से जादा नहीं रखी है क्योंकि इस गती सीमा से निकलने पर ही आपके वहान की विंड स्क्रीन पर लगे पास्टेक को रेडियो फिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नलोजी रीड कर पाएगी इसलिए अब टोल पर पास्टेक के साथ निकलें तो अपनी वान की स्पीड 20 किलोमेटर से कम ही रखे वहीं जानकारी के मताबिक टोल पर रेडियो फिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन फेल होने पर टोल प्लाजा कंपनी हाईवे अथॉर्टी की नियमों के अनुसार टोल वसूल नहीं कर पाएगी टोल करमचारीयों को वहन चालकों को जीरो बैलेंस की रसीद देकर टोल पाल करवाना होगा क्दो कि आ अननाivities का आजा डिरातीर घड़े अजिकेशन फ्यांटॉ क्यों में ड़ीं तॉर्टास से अजाएफ़शन थिर्बतिको कि का इचतिको लघवाल झाल जो झाल प्राइब प्राइब प्राइब